यह और उसके बाद अनलोग कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए यह इन डिस्पले फिंगर्प्रिंट आ रहा है और जैसे आप इस पर लगाएंगे अपना फिंगर तो इस तरीके से ओन हो गया है तो हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कि रेडिमी नॉट 11 प्रो मोबाइल में आप कैसे इन डिस्पले फिंगर्प्रिंट लगा सकते हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है आपको दो स्टेप बताने वाला हूँ दोनों स्टेप आपको ध्यान से देखना है सबसे बाद यहां पर screen lock पर click करना है और आपको just यहां पर अपना pattern या फिर password डाल देना है डालने के बाद सबसे निची एक आपसे मिलना है turn off screen lock तो सबसे पहले आपको इस पर click करना है और यहां से ok कर देना है ओके करने के बाद आपका first step जो है वो complete हो चुका है अब आपको back जाना है अब आपको second step के लिए क्या करना है ध्यान से देखना अगर आप ध्यान से नहीं देखते हो तो आप जो in display fingerprint नहीं लगा पाओगे तो आपको क्या करना है जाना है अपने mobile के themes apps में आपके mobile में theme application होती ह नहीं आपको लिखना है तो आप ध्यान से देखना ये लिख देना है new oxy era जैसे आप new oxy era लिखोगे इस तरीके से spelling भी आप देख लीजिए इसको आपको search करके जो है search करना है search करने पर जो पहले नंबर पर themes आ रही है इसका नामे new oxy era इस पे click करना है इस पे click करने के क्या करना है यापर दो आपसम जो पीछे वाले मिलने है icon and system इन दोनों को tick mark जो लगे थे इनको untick कर देना है untick करने के बाद आपको apply पर click करना है जैसे आप apply पर click करेंगे तो ये apply होना चालो हो जाएगा और आपका apply हो जाएगा अब आपको जाना है back themes देखिए apply हो चुक लाएंगे अपना finger तो इस तरीके से on हो गया मैं फिर से आपको दिखा देता हूं तो जैसे इस पर हम लगा रहा है तो देखिए on हो रहा है तो इस तरीके से आप भी अपने mobile में in display fingerprint को लगा सकते हैं